Welcome back guys. सो आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं how to control your aim like a pro player या परफेक्ट एम की टिप्स एंड ट्रिक्स के ऊपर। सो वीडियो को एंड तक जरूर से देखते रहना, क्योंकि बहुत सारे बंदे कमेंट कर रहे थे कि हमारा एम जो है शॉर्ट रेंज में जाने के बाद बिगड़ जाता है, बॉडी शॉट तो क्या हम परफेक्ट मतलब इनेमी को शूट भी नहीं कर पाते। सो वीडियो को एंड तक इसी बात के लिए जरूर से देखते रहना। I hope कि आपको आज का ये वीडियो पसंद आने वाला है, और अगर आपको पसंद आता है तो लाइक जरूर से कर देना। चैनल पर जितने भी लोग नए आए हो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल वाला आइकन दबा देना। सो चलो आज का ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो अगर आप शॉर्ट रेंज में एम परफेक्ट करना चाहते हो ना, तो आपको सबसे इंपॉर्टेंट और सबसे जरूरी ट्रिक जो है वो आनी चाहिए शॉटगन की रिकॉइल कंट्रोल। अब शॉटगन की रिकॉइल कंट्रोल होती क्या है, रिकॉइल क्या होती है, वो आपको मैं समझा देता हूँ। सो यहाँ पे आप देख सकते हो इस क्लिप में मैं दोनों शॉटगन लिए हुआ हूँ। और जब शॉटगन लेके मैं मूवमेंट करने का कोशिश करता हूँ ना, तो यहाँ पे जो हमारा एम बोट है या क्रॉस हेयर है वो देख सकते हो कि कितना बड़ा हो जा रहा है, जिसके कारण होता क्या है ना कि अगर आप इनेमी को शूट करते हो तो या तो वो बॉडी लग जाता है फर्स्ट वाला शूट, उसके बाद वो हवा में चला जाता है आसमान में, या तो आपका जो है आसमान में ही चला जाता है फर्स्ट शूट से ही, मतलब वो बॉडी लगता ही नहीं, जैसे कि आप इस क्लिप में देख रहे हो। अब जितना भी कोशिश करो, जितना भी जोर से ड्रैग करो, आपका वो है जो बॉडी पे ही लगेगा। सो आपको इस चीज़ को हटाना है, इस चीज़ को आपको फिक्स करना है। उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, थोड़ा सा प्रैक्टिस आपको यहाँ पे करना है, दौड़ के जाना है, जंप करके शूट करना है, और शूट करने के टाइम आपको क्या करना है ना, स्विच करना है तुरंत ही। जैसे यहाँ पे देख सकते हो जंप किया, तुरंत ही स्विच करना है आपको वेपन को, और जैसे ही एम उसके चेस्ट पे आ जाता है या हेड के आसपास रहता है, आपको जोर से ड्रैग करना है। याद रखना है कि आपको हमेशा जोर से ही ड्रैग करना है। अगर आप धीरे से ड्रैग करोगे तो वहां पे आपका फिर से बॉडी शॉट ही लगेगा, हेड शॉट नहीं लगेगा, जैसे कि आप इस क्लिप पे देख रहे हो। तो सबसे पहला ट्रिक यही था कि आपको दौड़ के जाना है, जंप करना है, जैसे आप इस क्लिप में देख रहे हो, जंप करके आपको स्विच करना है तुरंत ही, मतलब पहले स्विच करना है उसके बाद जंप करना है, और जंप करके आपको एम जैसे ही आपका हेड पे आ जाए या चेस्ट के आसपास आ जाए, वहां पे आपको जोर से तुरंत ही ड्रैग करना है।
Chegou a hora, solta o som.
सो ये था हमारा सबसे पहला ट्रिक। सो बात करते हैं ट्रिक नंबर टू की, जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और साथ में बहुत ही ज़्यादा ईजी है, ठीक है। सो अभी बात करने वाले हैं स्ट्रेट drag और रोटेशन Drag की।
Chegou a hora, solta o som.
तो बहुत सारे बंदे क्या करते हैं ना, एम बॉडी पे ला लेते हैं और उसके बाद रोटेशन ड्रैग यूज़ करते हैं, उनको सही मेथड पता ही नहीं कि क्या होता है, फिर बोलते हैं कि रोटेशन ड्रैग आने के बावजूद जो है हमारा हेडशॉट नहीं लगता। तो यार आपको समझना पड़ेगा कि अगर आपका एम जो है बॉडी पे रहेगा तो आपको स्ट्रेट ड्रैग करना है, और अगर आपका एम बाहर रहता है जैसे इस क्लिप में देख सकते हो, तब आपको रोटेशन ड्रैग करना है। समझ जाओ, एकदम ही ईजी ट्रिक है। जब आपका एम जो है वो बॉडी पे रहेगा तो आपको सीधे से ड्रैग करना है, बहुत ही आसानी से वन टैप आपका लग जाएगा, आपको रोटेशन ड्रैग यूज नहीं करना है। रोटेशन ड्रैग आपको यूज करना है जब आपका एम बाहर हो कुछ इस टाइप से, तब आपको रोटेशन ड्रैग यूज करना है। और रोटेशन ड्रैग आपको यूज करने का ट्रिक भी बहुत ही ईजी है, आपको बस थोड़ा सा रोटेट करना है अपने फायर बटन को, और उसके बाद जो है आपका वन टैप बहुत ही आसानी से लग जाएगा। सो ये था दो ट्रिक्स, बहुत ही सिंपल ट्रिक्स है, इनको आप जरूर से फॉलो करो और उसके बाद आप बताओ कि आपका वन टैप लग रहा है या नहीं लग रहा है। I hope आप मेरी बात को समझ गए होंगे।
Chegou a hora, solta o som.
सो इसी के साथ चलते हैं ट्रिक नंबर थ्री पे, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि ये गलती बहुत सारे लोग करते हैं और ये कोई ट्रिक नहीं है, एक छोटा सा मिस्टेक है जो कि बहुत सारे लोग करते हैं, ठीक है।
तो यहाँ पे आ जाते हैं फायर बटन के साइज़ पे और साइज़ को क्या करते हैं, एकदम से बड़ा कर देते हैं या तो एकदम से छोटा कर देते हैं जिनसे उनका जो ड्रैग हेड शॉट है वो नहीं लग पाता। तो फायर बटन का साइज़ अगर आपका परफेक्ट होगा ना तो ड्रैग हेड शॉट या आपका वन टैप हेडशॉट जो है ना एकदम परफेक्ट लगेगा। सो आपको साइज़ और पोजीशन के लिए एक वीडियो और मिल जाएगी मेरे चैनल पे, तो आप उसको जाके देख सकते हो, आपको पूरा क्लियर हो जाएगा कि क्या करना है, ठीक है। सो उसका लिंक मैं लास्ट में दे दूंगा तो डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा कि करना क्या है, ठीक है। सो यही था आज का ये तीन बेसिक सा पॉइंट। अगर आप ये तीनों ट्रिक फॉलो करते हो जो मैंने आज आपको बताया तो आपका जो वन टैप हेडशॉट है ना वो एकदम परफेक्टली लगने लग जाएगा।
Chegou a hora, solta o som.
उसी के साथ साथ आपका जो एम है ना आपके कंट्रोल में रहेगा, बहुत ही ज्यादा बढ़िया आपका एम हो जाएगा, परफेक्ट एम हो जाएगा, जिससे आप लॉन्ग रेंज में, शॉर्ट रेंज में, मिड रेंज में कहीं भी आप एकदम ही इजीली वन टैप दे पाओगे।
Chegou a hora, solta o som. Chegou a hora, solta o som.
सो आज का ये वीडियो यही था। I hope कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि इस टाइम पे सब्सक्राइबर की बहुत ही ज़्यादा जरूरत है। बेल वाला आइकन जरूर से दबा लेना क्योंकि नोटिफिकेशन आपको सही time पे पहुंच जाए, और लाइक भी जरूर से करते जाना।
Chegou a hora, solta o som.
सो मिलते हैं आपको किसी नेक्स्ट वीडियो में।
Chegou a hora, solta o som.
Till then take care, good bye.